Hello guys, welcome to my YouTube channel HVAC technical gyan में। तो गाइस आज हम लोग बात करेंगे, आप देख सकते हैं डिक्सेल का थर्मो थर्मोस्टेट है ये, और ये गाइस फूड चिलर और डिफ्रीजर में लगा रहता है। और और ये गाइस माइनस और प्लस दोनों में, जैसे हमको माइनस आइस जैसे प्लस में टेम्परेचर नहीं चाहिए, माइनस में चाहिए तो ये माइनस में भी चलेगा और प्लस में भी काम करेगा। तो आप इसको दोनों में यूज़ कर सकते हैं। तो गाइस इसके लिए हम लोग इसमें हम बात करेंगे कि ये कैसे काम करता है और इसका कनेक्शन हम लोग कैसे करेंगे और कंप्रेसर का वायर कहाँ पे कनेक्ट होएगा और सेंसर का वायर कहाँ पे कनेक्ट होएगा। तो इस हम लोग इसको प्रैक्टिकली समझेंगे कि ये कैसे काम कर रहा है। तो गाइस हम लोग स्टार्ट करते हैं इसमें। तो फर्स्ट हम लोग देख लेते हैं गाइस, आप देख सकते हैं ये इसका मॉडल नंबर है, ये इसका मॉडल नंबर है गाइस, ये डिक्सल कंपनी डिक्सल का है ये। और आप ये देख सकते हैं नाइन टेन इलेवन ट्वेल्व, यहाँ पे सेंसर का वायर लगा गाइस। आप देख सकते हैं यहाँ पे रूम लिखा हुआ है। यहाँ पे जो हम लोग जो अंदर का डिफ्रीजर है उसका रूम अंदर का जो है उसको यहाँ पे रूम लिखा हुआ है। उसका अंदर का जो टेम्परेचर हम लोग सेट करेंगे वो टेम्परेचर सेंसर जो हमारा है इलेवन और ट्वेल्व में कनेक्ट होएगा। और यहाँ पे देखिए इवापोरेटर लिखा हुआ है, इवापोरेटर जो हम लोग कॉयल में एक सेंसर लगाते हैं वो हमारा इसमें कनेक्ट होगा नाइन और टेन में, तो इसमें कनेक्ट होगा और रूम टेम्परेचर सेंसर इसमें कनेक्ट होएगा। तो यहाँ पे जो है इसका वायर यहाँ पे कनेक्ट होएगा, आप देख सकते हैं ये नाइन है, टेन है और इलेवन है और ये ट्वेल्व है। तो यहाँ पे हम लोग ये देखा गया। अभी हम लोग देख लेते हैं इसको मेन सप्लाई हम लोग कहाँ पे देंगे। तो आप देख सकते हैं सिक्स और सेवन, ये सिक्स सेवन जो है गाइस इसका मेन सप्लाई है जो कि टू थर्टी वोल्ट है। यहाँ पे हम लोग इसको न्यूट्रल फेस कनेक्ट करेंगे। और आप देख सकते हैं यहाँ पे कंप्रेसर स्टार्ट होने के लिए कनेक्ट करेंगे जो कि पाँच नंबर वायर है और चार नंबर जो है इसका फ़ैन का है। और ये है एन सी, एन सी बोले तो गाइस नॉर्मली क्लोज ये हमेशा रहेगा। और ये डिफ्रॉस्ट का है जो कि हमारा डिफ्रॉस्ट ये जैसे हम लोग सेट कर देगा कि एट आवर या फोर आवर में ये डिफ्रॉस्ट होना चाहिए। तो ये क्या करेगा, कंप्रेसर बंद करके हमारा डिफ्रॉस्ट में जाएगा। डिफ्रॉस्ट में जाने के बाद गाइस उसमें हीटर लगा रहता है जो कि आइस या कोयल में आइस होता है वो मेल्ट करता है। वही डिफ्रॉस्ट आइस मेल्ट करने के लिए वो अपने टाइम पे वो डिफ्रॉस्ट होता है, दो दो मिनट के लिए चार मिनट के लिए वो स्टार्ट होता है और आइस मेल्ट कर देता है। तो ये डिफ्रॉस्ट में जाएगा तो इस पे हम लोग डिफ्रोस्ट का वायर कनेक्ट करेंगे। और एक यहाँ पे भी देख सकते हैं गाइस ये लाइन लिखा हुआ है। तो हम लोग क्या करेंगे इस इसमें अगर लाइन नहीं कनेक्ट करेंगे तो हमारा जो ये रिले है ये ऑपरेट होएगा, लेकिन सप्लाई हमारा फ़ैन के लिए और कंप्रेसर के लिए नहीं छोड़ेगा। तो हम लोग जो यहाँ पे सप्लाई दे रहे हैं न्यूट्रल फेस, तो यहाँ से फेस इसके साथ में एक वायर यहाँ से कनेक्ट करके और हम लोग वन पे लूप कर देंगे। तो ये सप्लाई यहाँ से क्या करेगा, वन पे भेजेगा। आप देख सकते हैं वन से सप्लाई ये पूरा यहाँ पे गया हुआ है। तो यहाँ से थ्री को भी मिल रहा है, यहाँ से फोर को भी मिल रहा है, यहाँ से फाइव को भी मिल रहा है। तो वन पे से हमको वन पे अगर सप्लाई देंगे तो हमारा थ्री टू फोर फाइव ये सब पे सप्लाई मिलेगा। अगर हम लोग इस पे सप्लाई नहीं देंगे, इस पे यहाँ से लूप करके अगर यहाँ पे एक वायर नहीं कनेक्ट करेंगे तो हमारा रिले इसके अंदर ऑपरेट होएगा, लेकिन हमारा कंप्रेसर चाहे फैन कोई भी वर्किंग नहीं करेगा। और मैंने आपको बताया था यहाँ पे नाइन और टेन पे, जो कि आप देख सकते हैं नाइन और टेन है, यहाँ पे क्या है कॉयल सेंसर जो हमारा कनेक्ट होएगा। आप देख सकते हैं ये जो सेंसर है गाइस ये कॉयल में लगा रहता है और ये सेंसर हमारा नाइन और टेन में, एक वायर नाइन में लगेगा और एक वायर टेन में लगेगा। और सेम ऐसे ही ये रूम टेम्परेचर है जो कि हमारा फूड चिलर का जो भी अंदर का टेम्परेचर वो कैबिन होता है उसमें उसका टेम्परेचर सेंस करता है। तो सेम ये हमारा इलेवन और ट्वेल्व में लगेगा, इस एक वायर इलेवन एक वायर ट्वेल्व में। अगर आप ये नहीं लगाएंगे तो
एरर शो करेगा guys, P one P two show करेगा, जो कि आप डिस्प्ले पे देख सकते हैं। अगर हम लोग ये नहीं लगाएंगे तो P one P two show करेगा, एरर शो करेगा और ये चलेगा नहीं। और गाइस दूसरा, अगर ये सेंसर कॉइल सेंसर या जो टेम्परेचर सेंसर है, इसका कैबिन का जो टेम्परेचर सेंसर है, अगर वो भी ख़राब हो जाएगा तो आ, काम बराबर नहीं करेगा, तो P one P two show करेगा, जो कि आप डिस्प्ले पे देख सकते हैं। तो आप सेंसर चेंज करके आप इसका फॉल्ट सही कर सकते हैं गाइस।
तो चलिए गाइस हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं इसको कनेक्शन, कैसे कनेक्शन करेंगे इसका।
तो गाइस फर्स्ट हम लोग सिक्स और सेवन पे इसको न्यूट्रल फेस कनेक्ट करेंगे, टू थर्टी वोल्ट, और फाइव नंबर से कंप्रेसर के लिए और फैन के लिए फोर नंबर से और टू से डिफ्रोस्ट के लिए गाइस, और वन नंबर पे हम लोग लूपिंग दे देंगे।
तो गाइस पहले हम लोग फेस कनेक्ट करेंगे इसका, न्यूट्रल फेस जो कि हमारा सिक्स और सेवन है। आप देख सकते हैं सिक्स और सेवन में हमारा टू ट्वेंटी का सप्लाई देंगे यहाँ पे। तो इसको हम लोग कनेक्ट कर लेते हैं। तो इसका फेस भी कनेक्ट कर लेते हैं गाइस, इसका फेस भी कनेक्ट कर लेंगे।
तो गाइस इसका न्यूट्रल कनेक्ट हो गया है। अभी इसका हम लोग फेस कनेक्ट कर लेते हैं। और फेस कनेक्ट करने के टाइम में गाइस हम लोग जो देख सकते हैं, ये जो वायर मैंने यहाँ पे लूप दिया हुआ है, इसे हम लोग लूप इसमें देंगे। तो एक वायर और ले लेते हैं और इसको हम लोग इसका साथ में लूप दे के वहाँ पे कनेक्ट कर लेंगे इस फेस के साथ में। तो आप देख सकते हैं इसका साथ में मैंने कनेक्ट कर दिया है फेस के साथ में। अभी गाइस ये वायर जो है हम लोग क्या करेंगे, वन में कनेक्ट कर देंगे। इसको वन में कनेक्ट करेंगे गाइस। अगर ये हम लोग नहीं कनेक्ट करेंगे तो ये हमारा कंप्रेसर या फैन है वो कोई भी काम नहीं करेगा गाइस। तो वन में हम लोग कनेक्ट कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं गाइस यहाँ पे से हम मैंने यहाँ से कनेक्ट करके वन पे लूप दे दिया है, जो कि आप देख सकते हैं। इसमें यहाँ से कनेक्ट करके वन पे मैंने जो लाइन लिखा हुआ है उस पर कनेक्ट किया हुआ है, आप यहाँ पे भी देख सकते हैं। तो ऐसा आप लूप करके देंगे तभी ये हमारा कंप्रेसर है या ब्लोअर इसका मोटर है वो चलेगा, नहीं है तो नहीं चलेगा इस। अभी हम लोग सेंसर कनेक्ट करेंगे। सेंसर कनेक्ट करने के लिए हम लोग ये सेंसर है और ये सेंसर हम लोग नाइन और टेन में कनेक्ट करेंगे इस। ये आप देख सकते हैं नाइन और टेन इस पिन में कनेक्ट करेंगे। तो हम लोग नाइन और टेन में कनेक्ट करेंगे। अगर हम लोग इलेवन ट्वेल्व ट्वेल्व में कनेक्ट करेंगे इस तो ये काम नहीं करेगा, हमारा बराबर वर्किंग नहीं करेगा। टेम्परेचर जो है हमारा जितना सेट करेंगे हम लोग उतना ये काम नहीं करेगा, बराबर वर्किंग नहीं करेगा। तो मैंने नाइन और टेन में कॉयल का जो टेम्परेचर सेंसर है वो मैंने कनेक्ट कर लिया गाइस। अभी हम लोग इसका रूम का जो टेम्परेचर है वो हम लोग कनेक्ट कर लेते हैं। तो ये है गाइस, इसको हम लोग इलेवन और ट्वेल्व में आप देख सकते हैं इलेवन और ट्वेल्व में रूम का जो टेम्परेचर मैंने यहाँ पे लिख के दिखाया सेम यहाँ पे हम लोग इसको कनेक्ट कर लेंगे गाइस। तो यहाँ पे हम लोग रूम का जो इसका टेम्परेचर सेंसर है वो कनेक्ट कर लिया। तो मैंने गाइस दोनों सेंसर भी कनेक्ट कर लिया और न्यूट्रल फेस और एक वायर भी लूप करके हमने दे दिया है। अभी रह गया गाइस डिफ्रोस्ट और फैन और कंप्रेसर।
तो गाइस वो हम लोग जहाँ पे कनेक्ट करेंगे इसको थर्मोस्टेट लगाएंगे वहाँ पे हम लोग पाँच में जो पाँच नंबर है उसमें कंप्रेसर और चार नंबर में फ़ैन का वायर और दो नंबर में डिफ्रोस्ट का कनेक्ट करेंगे। तो गाइस हम लोग इसको स्टार्ट करके देख लेते हैं।
तो आप देख सकते हैं गाइस ये स्टार्ट हो गया है। अब ये ब्लिंक कर रहा है, इसका मतलब कंप्रेसर चालू नहीं है। अगर ये ब्लिंक बंद हो जाएगा तो कंप्रेसर हमारा स्टार्ट हो जाएगा। तो अभी ये कंप्रेसर गाइस सब जो कंप्रेसर चालू होने के लिए सप्लाई छोड़ दिया है, इसके लिए अभी ये कंटिन्यू इधर सिंबल दिख रहा है। अगर ये कंप्रेसर चालू नहीं है या तो ये डिफ्रॉस्ट में गया है तो ये क्या करेगा, ब्लिंक करता रहेगा। इसका मतलब कंप्रेसर के लिए सप्लाई नहीं गया, इसके लिए ब्लिंक कर रहा है। जैसे अभी ये कंटिन्यू यहाँ पे सिंबल दिखेगा उस टाइम में कंप्रेसर वर्किंग करेगा। अगर ये ब्लिंक कर रहा है तो वो वर्किंग नहीं है। तो आप देख सकते हैं इसका अभी रूम का जो टेम्परेचर शो कर रहा है twenty four point five Celsius show कर रहे हैं। अगर हमको इसको सेट करने का है, जो टेम्परेचर सेट करने का है, इसको चेंज करने का है, तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, इसको जो है से थोड़ा टाइम तक प्रेस करके रखेंगे। जो सेट है ये सेट पॉइंट को हम लोग थोड़ा टाइम तक प्रेस करके रखेंगे और जब ये सेल्सियस है वो ब्लिंक करने लगेगा, जो आप देख सकते हैं पॉइंट सी लिखा हुआ है, जब ये ब्लिंक करेगा उस टाइम में हम लोग इसको अप डाउन करके अगर बढ़ाने का है तो हम लोग टेम्परेचर अप कर सकते हैं और कम करने का है टेम्परेचर तो कम करके और फिर सेट पॉइंट को प्रेस कर देंगे। तो ये अगर 19 पे रख के या 19.7 पे हमको चाहिए या 19 पे रखना है तो गाइस 19 पे रख के हम लोग क्या करेंगे, जो सेट है इसको दो बार हम लोग प्रेस करेंगे तो एक बार इससे ब्लिंक करेगा फर्स्ट बार और सेकंड बार प्रेस करेंगे तो ये 19 पे सेव हो जाएगा गाइस। तो ये 19 पे सेट हो गया है। अगर ये कंप्रेसर स्टार्ट हो गया गाइस तो ये 19 तक जब टेम्परेचर आएगा तो हमारा कंप्रेसर, कंप्रेसर वो बंद हो गया गाइस। तो ऐसा हम लोग सेट कर सकते हैं। अभी ये हमारा जो टेम्परेचर है 24.6 है। इसको माइनस तक भी सेट कर सकते हैं, उसके लिए भी सेम है। अब प्रेस करके रखेंगे इसको, फिर इधर ब्लिंक करेगा, उस टाइम में क्या करेंगे हम लोग, इसको दबा के थोड़ा टाइम तक रखेंगे, थोड़ा जल्दी से टेम्परेचर डाउन हो जाएगा। तो आप इसको माइनस फोर्टी तक भी सेट कर सकते हैं, ये माइनस फोर्टी तक ही सेट कर सकते हैं इसको, आप देख सकते हैं, उससे भी ज़्यादा जाएगा इस। तो ये माइनस में भी हम लोग इसको यूज़ कर सकते हैं और प्लस में यूज़ कर सकते हैं। अगर माइनस में यूज़ करने का है तो आप फोर्टी रख के फोर्टी पॉइंट एट रख के अगर इतना टेम्परेचर चाहिए तो आप इसको यहाँ से दो बार सेट बटन को प्रेस करिए, ये माइनस में सेट हो जाएगा। तो जब तक ये माइनस नहीं आएगा जब तक वो कंप्रेसर हमारा वर्किंग करता रहेगा। तो ऐसा हम लोग इसका टेम्परेचर सेट कर सकते हैं गाइस। और ये जो है आप देख सकते हैं ये डिफ्रोस्ट का है, डिफ्रोस्ट का सिंबल है। अगर ये डिफ्रोस्ट में जाएगा, जैसे मान लीजिए कि हमारा कूलिंग कॉइल में आइस आ गया तो ये क्या करेगा, आ, जितना हम लोग इसका टाइमिंग सेट किया हुआ है उतना में आ, ट्वेल्व आवर में या एट आवर में ये दस मिनट के लिए, दो मिनट के लिए या पाँच मिनट के लिए जैसे ऑन होएगा और हमारा जो आइस है कूलिंग कॉयल का वो मेल्ट कर देगा। फिर उसके बाद ये कंप्रेसर स्टार्ट हो जाएगा। तो ये बेसिक जो है डिफ्रोस्ट का वो आइस मेल्ट के लिए हम लोग इसमें ये कंपनी दिया हुआ रहता है। और ये हमारा लैंप जो कि लैंप ऑन करने के लिए यहाँ पे लाइट ऑन करेगा। और ये टेम्परेचर अप एंड डाउन का ये पावर बटन है। तो ये गाइस, तो गाइस ये इसमें इतना हम लोग सेट कर सकते हैं। इसमें और भी सेटिंग है गाइस, लेकिन वीडियो लंबा हो जाएगा, इसके लिए वीडियो को इतना ही रखेगा। और नेक्स्ट वीडियो में मैं इसका जो भी सेटिंग है, इसका अंदर का कैसा हम लोग इसका टेम्परेचर का जो आ, की है वो लॉक कर सकते हैं। जैसे हम लोग टेम्परेचर ट्वेंटी रख के अगर इसमें लॉक कर दिया तो उससे नीचे या इससे ऊपर कोई नहीं कर सकता है जब तक वो लॉक नहीं हटाएगा। तो, तो मिलते हैं गाइज नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे channel HVAC technical gyan को सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद गाइज।